Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES। तो जैसा कि आपको पता है कि कल से हमारा सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ जो कि सीटेट के सिलेबस में है आपको पढ़ना है और ये आएगा सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ। और बेसिकली ये जो सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ है ये आपको सिक्स टू एट तक की एनसीईआरटी पढ़नी है। अभी हम क्लास सिक्स का स्टार्ट किए हैं, चैप्टर वन कल अब हमने किया था क्लास वन, आज हमारा क्लास टू है। देखिए ये जो सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ है ना, इसका सीधा सीधा जो अगर आप देखें रिलेशन तो ये पैडागॉजी से है। जो बीस नंबर की पैडागॉजी आती है ना, वो आपका यहाँ से पूरा तैयार होगा, क्योंकि इसमें वही सारी चीज़ें दी गई हैं। किस तरीके से आप पता लगाएंगे रूढ़िबद्ध सोच क्या है, पूर्वाग्रह क्या है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस यहाँ से आपको पता चलेगा। और ये ऐसा जो है टॉपिक चल रहा है जिसको आपको कहानी की तरह पढ़ना है। बस आप एक बार पढ़ेंगे ना तभी आपको समझ में आ जाएगा। आपको इसके पीछे ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना है। वीडियो देखिए, टेलीग्राम पे पीडीएफ भेज दूंगी, वहाँ से एक बार आप इसको गो थ्रू हो जाना, सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। और हाँ, एक चीज़ और है कि जितनी भी पीडीएफ थी अभी तक की, जितने भी क्लासेस थे, क्लासेस थे सारी पीडीएफ मैंने आपको टेलीग्राम पे भेजा है, डाउनलोड करिए, पढ़ाई कीजिए, नोट्स बनाइए, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बारह बजे हमारा ये है और दो बजे आपका आज से नया स्टार्ट होगा क्लास एट का, हिस्ट्री या ज्योग्राफी दोनों में से कोई भी एक स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। आप लोगों की डिमांड थी कि social and political life start कर दीजिए, इसलिए मैंने स्टार्ट कर दिया है कल से। तो चलिए, तो इसी बात पे आप लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने में आप लोग बहुत ज़्यादा कंजूसी करते हो, आप सभी की सारी बातें मैं मानती हूँ, तो आप लोगों का भी बनता ही है कि लाइक कर दो अगर आपका मन करे तो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, ठीक है। चलिए देखिए, सबसे पहले हम लोगों ने कल डाइवर्सिटी के बारे में पढ़ा था कि जब जवाहरलाल नेहरू जी ने बोला था कि अलग-अलग तरीके के लोग हैं, फिर भी फिर भी विविधता में एकता है। तो आज हम पढ़ेंगे विविधता एवं भेदभाव। जो डाइवर्सिटी है उसे कहीं ना कहीं भेदभाव किया जाता है, चाहे वो स्कूल हो, चाहे आप आसपास हो, हर जगह इसके बारे में पढ़ाया जाएगा। और यहाँ पर एक चीज़ लिखा भी हुआ है कि आपको पता है कि जैसे कि आपको पता है कि कई बार हम दूसरों से अलग होते हैं तो लोग मजाक उड़ाते हैं, चाहे वो लैंग्वेज हो, चाहे हमारा कलर हो, चाहे हमारी जाति हो, चाहे हमारा धर्म हो, ऐसा होता है। और ये क्यों होता है, इन सभी चीज़ों पर डिस्कस करेंगे। साथ में यहाँ से पैडागॉजी के इतने क्वेश्चंस पूछे गए हैं कि आप इसको तैयार कर लेंगे तो आपका सीटेट का पैडागॉजी बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो यहाँ पर सारी चीज़ें लिखी गई हैं, दो लाइन में मैं आपको समझाना चाहूँगी कि विविधता से हम खुश तो होते हैं कि चलो अलग-अलग धर्म के लोग हैं, अलग-अलग जाति के लोग हैं, बट कहीं ना कहीं ये खुश होने का कारण भी नहीं है, क्योंकि ये हमको जो है दूसरे लोगों के साथ जो है अगर आप देखें तो सुरक्षित या फिर ऐसा फील नहीं होता है, क्योंकि वो लोग हमें क्या करते हैं, जज करने लगते हैं। जैसा कि कई बार आपने देखा होगा जो लोग भोजपुरी वगैरह बोलते हैं, बाहर जाएं तो लोग बोलते हैं कि अरे इसकी लैंग्वेज कैसी है, जैसे कि बात करने में, कपड़े पहनने पे, अगर लोगों से मिलने जुलने में बहुत लोग सोचते हैं कि बहुत अजीब है, कई बार इसका मजाक भी उड़ाया जाता है विविधता की, ठीक है। तो वही चीज़ें हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि आखिर में पूर्वाग्रह क्या होता है। आपने देखा होगा हर बार पैडागॉजी में लिखा रहता है कि आखिर में पूर्वाग्रह क्या है। तो देखिए जो जो क्वेश्चन पूछा जाएगा वही मैं आपको बताऊंगी, बाकी आप पीडीएफ में से आराम से सब कुछ पढ़ सकते हो। कुछ ग्राम, कुछ कथन ग्रामीण लोगों को, लोगों को अज्ञानी की तरह देखते हैं। आपको पता ही है ग्रामीण लोगों को कुछ लोग जो है सोचते हैं कि अज्ञानी की तरह, जबकि शहर में रहने वाले लोगों को आलसी एवं सिर्फ पैसे से सरोकार रखने वाले लोगों की तरह देखते हैं। जी हाँ, कुछ लोग ग्रामीण लोगों को सोचते हैं कि अरे ये तो अज्ञानी है, और कुछ लोग शहरी लोगों को क्या सोचते हैं कि पैसा है तो बड़े आलसी होंगे। जब हम किसी के बारे में पहले से कोई राय बना लेते हैं तो उसे हम अपने दिमाग में बैठा लेते हैं, तो वह होता है पूर्वाग्रह, ठीक है, समझ गए आप। पूर्वाग्रह का मतलब क्या होता है। और ज़्यादातर यह राय जो होता है वो नकारात्मक होता है, पॉजिटिव नहीं होता है। जैसा कि कथनों में दिया गया है, लोगों को आलसी या कंजूस मानना भी तो पूर्वाग्रह है ना। आपने अपनी राय बना ली, मतलब कि मैं किसी के बारे में ना तो मैं वहाँ पर गई, ना तो मैंने कोई सर्च किया, रिसर्च कुछ नहीं किया, मैंने बस अपनी पहले से ही एक राय बना ली कि यार ये लोग अच्छे नहीं हैं, ठीक है, मुझे नहीं पता कि वो, बट ये मैंने राय बना ली है, तो ये क्या है, पूर्वाग्रह है। जैसे कि हम लोग गांव के लोगों को बोलते हैं कि अज्ञानी है, बट वो अज्ञानी नहीं है, फिर भी हमने एक राय बनाई। शहर के लोग जो हैं केवल आलसी हैं, आलसी नहीं, वो तो दिन रात काम कर रहे हैं, बट ऐसा किसी ने बोला होगा तो हमने अपनी राय बना ली, उसे बोलते हैं पूर्वाग्रह। तो जब भी पैडागॉजी में क्वेश्चन आए कि इसमें से पूर्वाग्रह वाला ऑप्शंस कौन सा है, तो आप इस तरीके से लगा सकते हो कि पहले से राय बना लेना वो होता है पूर्वाग्रह, ठीक है। चलिए, बाकी ऐसा यहाँ पे कुछ नहीं है। और पूर्वाग्रह का एक संबंध इससे भी है कि जब हम यह सोचने लगते हैं कि किसी काम को करने का कोई एक तरीका ही सबसे अच्छा और सही है, तो हम अक्सर दूसरों की इज्जत नहीं कर पाते हैं। जी हाँ, उसी काम को दूसरी तरह से करना पसंद करते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम सोचें कि अंग्रेजी सबसे अच्छी भाषा है और दूसरी भाषाएं महत्वपूर्ण नहीं हैं, तो हम अन्य भाषाओं को बहुत ही नेगेटिव से देखते हैं और हम उन लोगों के साथ इज्जत नहीं कर पाते हैं जो कि अंग्रेजी नहीं बोल पाते हैं। आपने देखा होगा कई बार इंग्लिश की वजह से भी लोगों को जज किया जाता है। तो ये सब क्या है, पूर्वाग्रही तो है। जैसे कि हम कई चीज़ों के बारे में पूर्वाग्रही हो सकते हैं और ये एग्जाम्पल दिया गया है, तो ये आपको याद रखना है कि किसमें किसमें पूर्वाग्रही होते हैं। जैसे कि लोगों के धार्मिक विश्वास में, उनकी चमड़ी का रंग, काले हैं गोरे हैं, किस क्षेत्र से आते हैं, किस तरीके से बोलते हैं, किस तरीके के कपड़े पहनते हैं, ये सब क्या है, पूर्वाग्रही का एग्जाम्पल है। अक्सर दूसरों के बनाए गए हमारे जो पूर्वाग्रह होते हैं ना, पहले से बनाई गई राय, इतने पक्के होते हैं कि हम उनसे दोस्ती नहीं करना चाहते। अभी आपके सामने कोई, आप बहुत अच्छे से फ्लुएंट इंग्लिश बोलते हो, आपके सामने कोई ऐसा आ जाए जो इंग्लिश नहीं बस हिंदी बोल पाता है, ठीक है, और कपड़े उपड़े भी ठीक नहीं है, तो आपके मन में ना पहले ही आ जाएगी नहीं नहीं इससे दोस्ती नहीं करनी है। ये सब क्या है, ये पूर्वाग्रह है। तो इस वजह से कई बार हमारा व्यवहार ऐसा होता है कि हमें, हम उन्हें दूसरे को दुख पहुंचा देते हैं, जो कि नहीं होना चाहिए, ठीक है।
और यहाँ पर इन्होंने बताया है कि ग्रामीण लोगों के बारे में लोग क्या बनाते हैं, पूर्वाग्रह, कि वो भारतीय गांव में रहते हैं, उनको टेक्नोलॉजी का यूज़ करना नहीं आता है, वो केवल बुआई कटाई के समय परिवार के लोग खेतों में बारह से चौदह घंटे तक काम करते हैं, तलाश काम की तलाश में वो शहरों में घूमते स्थानांतरण करने को बाध्य होते हैं। शहर के बारे में बताया गया है कि बड़ा आसान होता है, यहाँ के लोग बिगड़े हुए होते हैं, आलसी होते हैं। ये सब पूर्वाग्रही तो है कि शहर वाले जो हैं फैमिली के साथ टाइम स्पेंड नहीं करते हैं, केवल पैसे की चिंता करते हैं, लोगों की नहीं। और शहर में रहना बहुत महंगा है, लोगों की कमाई का एक बहुत बड़ा हिस्सा किराए आने जाने में खर्च होता है। ये सब पहले से बनाई गई एक धारणा है जिसे हम पूर्वाग्रह कहते हैं। समझ में आ गया? तो मैंने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल इसलिए दे दिए ताकि आपसे कुछ भी पूछा जाए आप बता दें। एक क्वेश्चन हमेशा आता है, लड़का और लड़की में आपने देखा होगा भेदभाव, हर बार क्वेश्चन पूछता है सीटेट। और ये एक ऐसा टॉपिक है ना, एसएसटी का ये एक ऐसा सब्जेक्ट है, हम पढ़ रहे हैं सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ, जो कि बस एसएसटी में नहीं, आपको सीडीपी का, हिंदी का, ईवीएस का, हर जगह की पैडागॉजी में मदद करेगा। आप एक बार खुद इसको पढ़ के पैडागॉजी सॉल्व करना। जो लोग बोलते हैं ना कि पैडागॉजी गलत होती है, अब नहीं होगी। देखो लड़के और लड़कियों में भेदभाव किस तरीके से होता है आपको पता है कि कई तरीके से भेद करते हैं। जैसे कि हम सभी, और हम आपको पता भी है कि ये भेदभाव है, फिर भी आपके सामने होता रहता है। एक लड़का या लड़की होने का अर्थ क्या होता है? आप में से कई लोग कहेंगे कि हम लड़के या लड़की की तरह जन्म लेते हैं। जैसे कि एक क्वेश्चन पूछा है कि अगर मैं आपसे पूछूं कि लड़का लड़की होने का मतलब क्या है, तो आप बोलोगे कि हमने लड़का या लड़की की तरह जन्म लिया है। तो यह तो ऐसे ही होता है, इसमें सोचने वाली क्या बात है, ठीक है, यही बोलेंगे कि ये तो ऐसे ही होता है, इसमें क्या सोचना है। तो देखते हैं कि ये सच्चाई क्या है। जैसे कि आप देखें, नीचे दिए गए कथनों की सूची से तालिका को भरिए, अपने उत्तर के कारणों पर चर्चा करो। बहुत सुशील हैं, बात करने का तरीका बड़ा सौम्य है, मधुर है, तो ये चला जाएगा, अरे ये तो लड़की की बात हो रही है, यहाँ पर दिया गया। इस तरीके से हम लोग बोलते हैं कि ये लड़की है, ये लड़का है। बहुत सुशील है तो लड़की होगी, शारीरिक रूप से बलवान है तो लड़का होगा, शरारती है, नृत्य करने और चित्रकारी में तो लड़की होगी, रोते नहीं हैं तो लड़के होंगे। ये हमने क्या बनाया है, एक रूढ़िवादी सोच। जो खेल में निपुण होगा वो लड़का होगा, जो खाना पकाने में निपुण होगा वो लड़की होगी। तो ये क्या दर्शा रहा है? ये सब दिखा रहा है कि हम लड़के लड़की में किस तरीके से भेदभाव करते हैं। अब काम से थोड़ी ना होगा, जैसे कि कोई बहुत सुशील है तो वो लड़की होगी, ज़रूरी तो नहीं है, लड़का भी तो हो सकता है। कोई खाना पकाने में निपुण है, ज़रूरी तो नहीं है कि लड़की होगी, लड़का भी तो हो सकता है। ये इसको चुनौती देता है ऐसे क्वेश्चंस, ठीक है। तो यहाँ पर ये पहले से बनाई गई सोच है। तो इस तरीके से लोग बहुत तरीके की बातें करते हैं, जैसा कि लोग मजाक उड़ाते हैं, जैसे कि कोई लंगड़ाता है या किसी की बोली लड़खड़ाती है तो लोग उसका मजाक उड़ाते हैं, जो कि हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है। जो एक यहाँ पे एक लड़की है व्हील चेयर में, ये क्वेश्चन पूछा हुआ था कि मैं एक इंसान हूँ, मुझे शर्म आती है, घूरती आंखों से मैं छिप जाना चाहती हूँ, क्योंकि लोग तुरंत उसको देखने लगेंगे कि अरे ये तो हमसे कितनी अलग दिख रही है, लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। आपने देखा होगा कई बार।
ठीक है, सिर्फ इसलिए कि मेरे टांगे डगमगा डगमगाती हैं, लोग सोच सोचते हैं कि मेरा दिमाग भी डगमगाता है। और ये व्हील चेयर पे है तो इसका मतलब ये तो नहीं कि इसका दिमाग जो है वो तेज नहीं है आपकी तरह, बट फिर भी लोग मजाक उड़ाते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, तो इसीलिए विकलांग जो शब्द है ना उसको हटा दिया गया। आप जानते हैं, तो ये क्वेश्चन पूछा हुआ था कि आपने ऊपर देखा तो ये अगर आपसे मैं पूछूं कि ये क्या है तो आपके मन में भी यही आएगा, अरे ये तो विकलांग है। ऊपर के चित्रों में जो बच्चे हैं उन्हें विकलांग कहा जाता था। इस शब्द को बदलकर, क्योंकि लोग इसका मजाक उड़ाते थे, तो इसी को बदल करके इसकी जगह पे खास शब्द का प्रयोग किया जाता है, स्पेशल चिल्ड्रन। आपको पता होगा, खास ज़रूरत वाले बच्चे। तो क्वेश्चन अगर पूछे कि विकलांग की जगह पे अब क्या यूज़ होता है, तो खास ज़रूरत वाले बच्चे, स्पेशल चिल्ड्रन, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए, ये बेसिकली पूछा भी हुआ है इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। तो बस यहाँ से आपका वही क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएगा कि किस किस तरीके से हम बोलते हैं। जैसे कि आ, कुछ लोग कहते हैं कि वो रोते नहीं, तो आप देखेंगे कि यह गुण, मतलब कोई बोले कि ये, तुम रोते, ये रोता नहीं है, तो इस बेसिकली ये दिखाता है कि ये लड़का या पुरुष के साथ इसको जोड़ा जा रहा है। आपने देखा होगा बचपन में जब लड़कों को गिर जाने पे चोट लग जाती थी तो माता पिता एवं परिवार के जो अन्य सदस्य हैं वो क्या कहते थे, चुप कराते थे और बोलते थे रो मत, तुम तो लड़के हो, लड़के बहादुर होते हैं, रोते नहीं हैं। तो यही जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं तो वो विश्वास करने लगते हैं कि लड़के रोते नहीं हैं, जो कि एक रूढ़िवादी सोच है, ठीक है। यहाँ तक कि अगर किसी लड़के को रोना आए तो भी वो अपने आप को रोक लेता है, क्योंकि वो ऐसा सोचने लगता है कि अगर मैं रोऊंगा तो ये मेरी कमजोरी होगी। हालांकि लड़कों और लड़कियों दोनों का कभी कभी रोने का मन करता है, खासकर जब उन्हें गुस्सा या दर्द हो, लेकिन बड़े होने तक लड़के सीख जाते हैं या अपने को सिखा लेते हैं कि रोना नहीं है। अगर एक बड़ा लड़का रोए तो उसे लगता है कि दूसरे उसे चिढ़ाएंगे, मजाक बनाएंगे, इसीलिए वो अपने आप को रोक लेते हैं। आपने देखा होगा ये सब क्या है हमारे समाज में कि लड़का नहीं रो रहा है, औरतें रो रही हैं, लड़कियां रो रही हैं। पहले से उनके मन में डाला गया है कि तुम रोओगे तो तुम कमज़ोर हो। और लड़कियों के लिए क्या कहा जाता है, कोमल है, मृदु स्वभाव की हैं, सुशील हैं, ठीक है। तो ये क्यों लड़कियों पर लागू किया जाता है? क्या लड़कियों में ये गुण जन्म से ही होता है? क्या वो पैदा ही होती हैं इसी के साथ, या समाज बना देता है? आपको भी पता है कि सोसाइटी बनाती है, ठीक है। तो इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अगर ऐसा नहीं है लड़के नहीं रो सकते हैं, लड़के भी रो सकते हैं, लड़के ऐसे होते हैं, लड़कियां ऐसी होती हैं, ये सब कुछ क्या है, समाज की इन मान्यताओं को हम बिना सोचे समझे मान लेते हैं। किसी ने कह दिया कि लड़की ऐसी होनी चाहिए, हम उसको मान लेंगे। हम विश्वास कर लेते हैं कि हमारा व्यवहार इनके अनुसार होना चाहिए, समाज के अनुसार होना चाहिए। हम सभी लड़कों और लड़कियों को उस छवि के अनुरूप देखना चाहते हैं, जो कि गलत है। यही है एक रूढ़िबद्ध धारणा। तो जब हम सभी लोगों को एक ही छवि में बांध देते हैं कि लड़के इस कैटेगरी में आएंगे, लड़की उस कैटेगरी में आएंगी, या उनके बारे में हम पक्की धारणा बना लेते हैं, तो उसे कहते हैं रूढ़िबद्ध धारणा, स्टीरियोटाइप। समझ में आ गया रूढ़िबद्ध किसे बोलेंगे? ये मैं क्यों अब आपको बता रही हूँ, अभी आपको लगेगा अरे ये क्या है। जब आपके सामने स्टेटमेंट आएगा ना तो कहानी लिखी रहेगी कि ये घर में, परिवार में ऐसा किया जा रहा है। ये बताइए पूर्वाग्रह है रूढ़िबद्ध धारणा है, बहुत सारे ऑप्शंस रहेंगे, तो आपको इन सभी में अंतर करना आना चाहिए, ठीक है, कि किस किस चीज़ को हम रूढ़िबद्ध बोलेंगे तो उसे रूढ़िबद्ध कहेंगे। कई बार हम किसी खास देश, धर्म, लिंग होने के कारण किसी को कंजूस कह देते हैं, अपराधी कह देते हैं या बेवकूफ़ ठहराते हैं। ऐसा दरअसल उनके बारे में मन में एक पक्की धारणा बना लेने के कारण होता है। हर देश, धर्म आदि में हमें कंजूस, अपराधी, बेवकूफ़ लोग मिल ही जाते हैं। सिर्फ इसलिए कि कुछ लोग उस समूह में वैसे हैं तो आप, आपने क्या कर दिया, आपने पूरे समूह के बारे में अपनी ऐसी राय बना ली, ठीक है। इस प्रकार की धारणाएं हमें प्रत्येक इंसान को एक अनोखे और अलग व्यक्ति की तरह देखने से रोक देती है। मान लो ग्रुप में एक दो लोग हैं जो खराब है तो आपने पूरे ही ग्रुप को बेकार बोल दिया, तो इसमें क्या हुआ, जो कुछ लोग थे जो कि ऐसे नहीं है, आपने उनकी भी अच्छी चीज़ें नहीं देखी। हम नहीं देख पाते हैं कि उस व्यक्ति के अपने कुछ खास गुण और क्षमताएं हैं जो दूसरे से अलग हैं। रूढ़िबद्ध धारणाएं बड़ी संख्या में लोगों को एक ही प्रकार के खांचे में जड़ देती हैं। जी हाँ, कि सारा पुरुष समाज ही बेकार है, आपने सुना होगा लोग बोलते हैं, बट ऐसा तो नहीं है। एक दो पुरुष की वजह से आप सारे समाज पुरुष को नहीं बोल सकते हो, एक दो फीमेल की वजह से आप सारे फीमेल को नहीं बोल सकते हो, बट हम सभी को एक ही खांचे में जड़ देते हैं। जैसा माना जाता था कि हवाई जहाज़ उड़ाने का काम लड़कियां नहीं कर सकती, पहला बो, पहले बोला जाता था। इन धारणाओं का अक्सर असर हम सब पर पड़ता है। कई बार ये धारणाएं हमें ऐसे काम करने से रोकती हैं जिनको करने की काबिलियत शायद हम में हो। तो मान लो अगर कोई बोल दे कि देखो इंजीनियर लड़कियां नहीं बन सकती हैं या फिर जहाज़ नहीं उड़ा सकती हैं, तो जो कुछ लड़कियां होती हैं जिनका मन तो होता है, फिर वो पीछे हो जाती हैं कि नहीं ये काम मेरे लिए शायद नहीं बना है, क्योंकि ऐसा हमारे घर में बोला जा रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं रूढ़िबद्ध धारणा। ये देखिए असमा-, असमानता एवं भेदभाव, यहाँ पर भी देखिए यही सारी चीज़ें दिखाई जा रही हैं कि किस तरीके से असमानता होता है, किस तरीके से भेदभाव। जैसे कि आपको पता है भेदभाव तब होता है जब लोग पूर्वाग्रह या रूढ़िबद्ध, ये भी भेदभाव क्वेश्चन पूछेगा, लिखा रहेगा रूढ़िवादी सोच है, पूर्वाग्रह है कि भेदभाव, तो अंतर करेंगे कैसे आप यहाँ से जब आप समझ जाएंगे। जब लोग पूर्वाग्रह या रूढ़िबद्ध धारणाओं के आधार पर व्यवहार करते हैं, अगर आप लोगों को नीचा दिखाने के लिए कुछ करते हैं, अगर आप उन्हें कुछ गतिविधियों में भाग लेने से रोकते हैं, किसी खास नौकरी को करने से रोकते हैं या किसी मोहल्ले में रहने नहीं देते, एक ही कुएं या हैंडपंप से आप पानी नहीं लाने देते, दूसरों द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे कप या गिलास में चाय नहीं पीने देते, तो इसका मतलब है कि आप उनके साथ भेदभाव कर रहे हैं। समझ में आ गया? असमानता, भेदभाव, ये रूढ़िवादी नहीं है। रूढ़िवादी तो दूसरी चीज़ होती है कि पहले से जो चीज़ बनाई गई है। बाकी असमानता भेदभाव का मतलब आप उन्हें जैसे कि एडमिशन करने से रोक रहे हो, मंदिर में जाने से रोक रहे हो, कई आपने देखा होगा कि इस ग्लास में पानी तुम नहीं पी सकते, इस कुएं का पानी नहीं पी सकते, तो आप क्या कर रहे हो, उनके साथ भेदभाव कर रहे हो। अब भेदभाव के कारण बहुत सारे हो सकते हैं और जैसा कि आपको पता ही है खान पान हर एक चीज़ में, ठीक है, कई बार आपने देखा होगा अस्पताल, स्कूल, दफ्तर, सब जगह भेदभाव किया जाता है, बात नहीं करते। एक जगह आपने देखा होगा न्यूज़ भी आ रही थी कि एक टीचर ने शायद आ, किसी ऐसी कैटेगरी के बच्चों को मारा था, आपने देखा ही होगा। ये सब क्या है, भेदभाव है, ठीक है।
कुछ लोगों को विविधता और असमानता पर आधारित दोनों ही तरह के भेदभाव का सामना करना पड़ता है। एक तो इस कारण कि वे उस समुदाय के सदस्य हैं जिनकी संस्कृति को मूल्यवान नहीं माना जाता है, ठीक है। ऊपर से यदि वे गरीब हैं और उनके पास अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के साधन नहीं है तो इस आधार पर भी भेदभाव किया जाता है। ऐसे दोहरे भेदभाव का सामना कई जनजातीय लोग, धार्मिक समूह और खास क्षेत्र के लोगों को करना पड़ता है। देखा ही होगा आपने, जो कई गरीब होते हैं उनके साथ लोग कैसा बिहेव करते हैं। ये सब क्या है, भेदभाव ही तो है। आपने पैसे से, आपने क्षेत्र से, आपने धर्म से, आपने समूह से भेदभाव कर दिया, ठीक है। उसी में से एक जो है ये वाली चीज़ पूछी जाती है कि दलित वह शब्द है जो नीची कही जाने वाली जाति के लोग अपनी पहचान के रूप में इस्तेमाल करते हैं। तो दलित का मतलब जो नीची वाली जाति है वो अपनी पहचान के लिए करते हैं। वे इस शब्द को अछूत से ज़्यादा पसंद करते हैं, अछूत से ज़्यादा दलित को पसंद करते हैं। दलित का मतलब जिन्हें दबाया गया, कुचला गया। देखिए यहाँ पर आप एक बार इसको ध्यान से पढ़ना कि दलित वह शब्द है जो नीची कही जाने वाली सिर्फ एक जाति के पहचान के लिए ही तो है, इसका इस्तेमाल किस लिए किया जाता है। वे इस, ये जो दलित है वे इस शब्द को अछूत से ज़्यादा पसंद करते हैं दलित को। दलित का मतलब है कि जिन्हें दबाया गया, कुचला गया। दलितों के अनुसार यह शब्द दर्शाता है कि कैसे सामाजिक पूर्वाग्रहों और भेदभाव ने दलित लोगों को दबा कर रखा है। सरकार ऐसे लोगों को अनुसूचित जाति के वर्ग में रहती रखती है, ठीक है। और जैसा कि आप सभी को पता है, हमारे जो संविधान निर्माता है, भारत के महान नेता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, इनके साथ तो सबसे ज़्यादा भेदभाव किया गया और इन्होंने अपने अनुभव भी लिखे हैं। और यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा आपसे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पता ही है कि 1901 में इनका जन्म हुआ था और जब वे केवल 9 साल के थे तो महाराष्ट्र में, याद रखिएगा, महाराष्ट्र में कोरेगांव में अपने भाइयों के साथ पिता से मिलने गए थे। ये बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है, मैं आपको बताना चाहूँगी। बड़ी देर हम, इन्होंने बताया कि हम क्या हुआ कि मैं अपने फादर से मिलने के लिए हम लोग जा रहे थे महाराष्ट्र में कोरेगांव में अपने भाइयों के साथ। बहुत देर हमने इंतज़ार किया पर कोई आया नहीं हमको लेने। एक घंटा बीत गया तो स्टेशन मास्टर पूछने आ गए। उन्होंने हमसे हमारे टिकट मांगे जो हमने दिखा दिए। उन्होंने पूछा कि हम वहाँ क्यों रुके थे। हमने बताया कि हम कोरेगांव जाना, हमें कोरेगांव जाना है और हम पिताजी या उनके नौकर के आने का इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन दोनों में से कोई भी नहीं, कोई भी नहीं आया और हमें पता नहीं था कि कोरेगांव कैसे पहुँचते हैं, क्योंकि अपने भाइयों के साथ जा रहे थे अपने पिता से मिलने, ठीक है। और हम पिताजी, लेकिन दोनों में से कोई नहीं आया और हमें पता भी नहीं है कि कैसे जाना है। और हमने तो बहुत अच्छे कपड़े भी पहन रखे थे, हमारे कपड़ों और बोली से तो कोई यह अंदाज़ा ही नहीं लगा सकता था कि हम अछूतों के बच्चे थे। निश्चय तो स्टेशन मास्टर को भी ये लगा होगा कि ये ब्राह्मण के बच्चे हैं और वे हमारी मुश्किल को देखकर बड़े परेशान हुए, क्योंकि वो लोग एक अच्छी फैमिली से आते थे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, आपको पता है। तो जैसा कि हिंदू में होता है कि स्टेशन मास्टर ने हमसे पूछा कि हम कौन हैं, बिना एक पल भी सोचे मेरे मुंह से निकल गया कि हम महार हैं। बम्बई प्रांत में महार समुदाय को अछूत माना जाता था। अब इनके मुंह से निकल गया कि ये महार हैं। उनको एकदम से धक्का लगा, वे भौचक्के रह गए। उनके चेहरे पर अचानक परिवर्तन हुआ। हमने देख लिया कि एक अजीब सी घृणा की भावना उन पर हावी हो गई थी। जो स्टेशन मास्टर पहले इनसे बड़े प्यार से बात कर रहा था, जैसे ही उसे पता चला कि भीमराव अंबेडकर महार जाति के हैं, वो बदल गया। उस, वो ऐसे देखने लगा, नफरत से, घृणा से देखने लगा। उन्होंने जैसे ही मेरा जवाब, ठीक है, उन्होंने जैसे ही मेरा जवाब सुना वे अपने कमरे में वापस चले गए और हम वहीं के वहीं खड़े रह गए। पंद्रह बीस मिनट बीत गए, सूरज बिल्कुल छिप सा गया था, पिताजी आए नहीं थे और न ही उनका नौकर आया। अब स्टेशन मास्टर भी हमें छोड़कर चला गया। हम काफ़ी घबराते हुए, इन्होंने बताया है कि हम काफ़ी घबराते हुए थे। यात्रा के शुरू में जो खुशी और उत्साह की भावना थी उसकी जगह अब अत्यधिक उदासी ले ली थी। आधे घंटे के बाद स्टेशन स्टेशन मास्टर लौट कर आए तो पूछा कि हम क्या करने की सोच रहे हैं। हमने कहा कि अगर हमें किराए पर एक बैलगाड़ी मिल जाती तो हम कोरेगांव जा सकते थे, क्योंकि कोरेगांव ज़्यादा दूर नहीं, तो हम फ़ौरन निकलना चाहते थे और वहाँ किराए पर कई बैलगाड़ियाँ चल रही थी। लेकिन मैंने स्टेशन मास्टर को जो जवाब दिया था कि हम महार हैं, उसका पता सबको चल गया। फिर कोई भी उनको अपने साथ लेकर नहीं जाना चाहता था। ठीक है, अछूत वर्ग की सवारी को ले जाकर अपने आप को वो गंदा और नीचा नहीं बनाना चाहते थे। हमने बोला कि हम दुगना किराया देंगे, पर हमें एहसास हुआ कि बात पैसे से नहीं बन सकती थी। स्टेशन मास्टर जो हमारे लिए गाड़ी वालों से मोल तोल कर रहे थे, चुपचाप खड़े हो गए। समझ गए आप कि किस तरीके से इनके साथ भेदभाव हुआ। तो ये इन्होंने अपनी एक स्टोरी बताई है कि जब मैंने बोला कि मैं इस जाति का आता हूँ तो वो लोग जो है पीछे हट गए। उन्होंने बोला कि इनको ले जाएंगे तो हमारा जो है ये गंदा हो जाएगा। तो ये बेसिकली यहाँ से क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। और आपको पता होगा कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो हैं अठारह को भारतीय संविधान के पिता और दलितों के सबसे बड़े नेता के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इन्होंने दलित समुदाय के अधिकारों के लिए बहुत लड़ाई लड़ी। उनका महार जाति में जन्म हुआ, अछूत माना जाता था। महार लोग गरीब होते थे, उनके पास ज़मीन नहीं थी, उनके बच्चों को वही काम करना पड़ता था जो वे खुद करते थे। गांव के अंदर आने की इजाज़त भी नहीं थी। तो बहुत सारी चीज़ें इनके साथ गलत हुई हैं। अगर आप देखें, अंबेडकर अपनी जाति के पहले व्यक्ति थे जिन्होंने अपनी कॉलेज की पढ़ाई पूरी की और वकील बनने के लिए इंग्लैंड गए गए इंग्लैंड गए। उन्होंने दलितों को अपने बच्चों को स्कूल कॉलेज भेजने के लिए प्रोत्साहित किया। दलितों से अलग अलग तरीके तरह की सरकारी नौकरी करने को कहा ताकि वे जाति व्यवस्था से बाहर निकल पाएँ। फिर आपको पता है मंदिर प्रवेश के लिए भी इन्होंने काफ़ी लड़ाई लड़ी थी। दलितों के मंदिर प्रवेश में प्रवेश के लिए जो है बहुत सारे प्रयास किए थे और उसमें सबसे बड़ा नेतृत्व अंबेडकर जी का है। उन्होंने ऐसे धर्म की तलाश की जो सबका सबको समान निगाह से देखे। जीवन में आगे चलकर उन्होंने धर्म परिवर्तन करके बौद्ध धर्म को अपनाया था। तो क्वेश्चन पूछेगा कि इन्होंने कौन सा धर्म अपनाया, बौद्ध धर्म। उनका मानना था कि दलितों को जाति प्रथा के खिलाफ अवश्य लड़ना चाहिए और ऐसा समाज बनाने की तरफ काम करना चाहिए जिसमें सभी की इज्जत हो, ना कि कुछ लोगों की। ठीक है, तो बेसिकली हमने ये सारी चीज़ें पढ़ ली कि इनके साथ किस किस तरीके से जो है, आप ये देख सकते हो यहाँ पे एक फ़ोटो भी बनाया गया है। ये स्टेशन मास्टर है जो कि पहले इनकी भीमराव अंबेडकर की मदद करना चाहता था, बट जैसे ही इसको पता चला कि ये महार जाति के हैं, पीछे हट गया। ठीक है, तो अगर ऐसा यही इसमें लिखा हुआ है कि अगर ऐसा ही भेदभाव आपके साथ हो तो आपको कैसा महसूस होगा। जैसा कि हम दूसरों के साथ गलत व्यवहार करते हैं, अगर हमारे साथ भी हो तो हम कैसा फील करेंगे। ठीक है, और आपको पता है कि उन्होंने समानता के लिए काफ़ी संघर्ष भी किया था। ब्रिटिश शासन से आज़ादी पाने के लिए जो संघर्ष किया गया उसमें समानता के व्यवहार के लिए किया गया संघर्ष भी शामिल था। दलित, औरत, जनजाति लोग, किसान अपने जीवन में गैर बराबरी का अनुभव किए, उसके खिलाफ उन्होंने लड़ाई लड़ी। ठीक है, जैसा कि पहले भी बात हुई, बहुत सारे दलितों ने संगठित होकर मंदिर में प्रवेश पाने के लिए संघर्ष किया।
महिलाओं ने मांग की कि जैसे पुरुषों के पास, जैसा पुरुषों के पास शिक्षा का अधिकार है, वैसे ही उन्हें भी अधिकार मिले। किसान दलित ने अपने आप को जमींदारी और उनकी ऊंची ब्याज की दर से छुटकारा दिलाने के लिए संघर्ष किया। तो बहुत सारी जो है यहाँ पर आपको दिख सकता है असमानता, भेदभाव, उसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं कि किस तरीके से पहले भेदभाव किया जाता था, ठीक है। और अभी भी है, अगर आप देखें तो अभी भी समाज में कुछ ज़्यादा परिवर्तन नहीं आया है। संविधान में इस विचार पर जोर दिया गया था, तो वही सारी चीज़ें इसमें लिखी है कि इसी बात को संविधान में तो इन विचारों पर जोर दिया गया है, पर यह पाठ इसी बात को उठाता है कि असमानता, चाहे कुछ भी संविधान में लिखा गया है, बट असमानता आज भी हमारे देश में मौजूद है। समानता वह मूल्य है जिसके लिए हमें निरंतर संघर्ष करते रहना होगा। भारतीयों के लिए समानता का मूल्य वास्तविक जीवन का हिस्सा बने, सच्चाई बने, इसके लिए लोगों को संघर्ष, उनके आंदोलन और सरकार द्वारा उठाए जाने वाले कदम बहुत ज़रूरी हैं, ठीक है। इवन यहाँ पर लिखा भी गया है कि संविधान के लेख, लेखकों ने यह भी कहा था कि विविधता की इज्जत करना है, उसे मूल्यवान मानना समानता सुनिश्चित करने में बहुत ही महत्वपूर्ण कारक है। उन्होंने यह महसूस किया कि लोगों को अपने धर्म का पालन करने, भाषा बोलने, त्यौहार मनाने, अपने आप को खुले रूप से व्यक्त करने की आज़ादी होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि कोई एक भाषा, धर्म, त्यौहार सबके लिए अनिवार्य नहीं बनना चाहिए। उन्होंने जोर दिया कि सरकार सभी धर्मों को बराबर मानेगी, इसीलिए भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, क्योंकि यहाँ पर हम सभी के धर्म की इज्जत करते हैं, सभी के भाषा की, सभी के त्यौहार की। तो याद रखिएगा, भारत हमारा धर्म निरपेक्ष देश है, जिसका मतलब होता है बिना भेदभाव के अपने धर्म का पालन करते हैं। इससे हमारी एकता के महत्वपूर्ण कारक के रूप में देखा जाता है कि हम इकट्ठे रहते हैं और एक दूसरे की इज्जत करते हैं। बेसिकली यहाँ पर लिखा भी हुआ है, संविधान का पहला पृष्ठ ही बताता है कि सभी भारतीयों को समान प्रतिष्ठा और समान अवसर प्राप्त है, ठीक है। तो ये आपने देखा होगा, यहाँ पर कुल मिलाकर ये बताया गया है सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ का मतलब ये कि समाज में किस तरीके की चीज़ें आ रही हैं। और अगर आप भारत का संविधान देखें तो लिखा भी हुआ है कि हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को एदत्त द्वारा इस संविधान को अंगीकृत अधिनियम और आत्मसमर्पित करते हैं। अब आप सोचेंगे ये मैंने आपको क्यों बताया, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है। सबसे पहले आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि जो हमारा भारत का जो संविधान है इसमें कितने प्रकार के न्याय की बात की गई है, तो तीन प्रकार के न्याय, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक। याद रखिएगा धार्मिक नहीं, इस क्योंकि बहुत सारे ये चार ऑप्शन देता है कि इसमें से कौन सा नहीं होगा। तो कितने प्रकार के न्याय की बात की गई है, सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, ठीक है।
उसके बाद से आपको पता ही है कि यहाँ पर प्रतिष्ठा अवसर की समता की बात की गई है, राष्ट्र की एकता और अखंडता की बात की गई है। ये याद रखिएगा डेट कि संविधान सभा में कब किया गया था, तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, ठीक है। तो यहाँ से आपकी पैडागॉजी की समझ बढ़ेगी कि पूर्वाग्रह किसे कहते हैं, रूढ़िवादी सोच किसे कहते हैं, समानता किसे कहते हैं, भेदभाव और भीमराव अंबेडकर के साथ बचपन में किस तरीके का भेदभाव हुआ और उन्होंने समाज के लिए क्या क्या किया है, ठीक है। और मैं आपसे पूछना चाहूँगी, जैसा कि लिखा हुआ है कि आज भी असमानता मौजूद है, तो क्या आपके आसपास भी आपने कभी असमानता फेस किया है? प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। बाकी जो भी डाउट होगा मुझे बताना। चैप्टर काफ़ी इंटरेस्टिंग था, इसको पढ़िएगा डिटेल में, जब मैं पीडीएफ भेज दूंगी तो भी आपको बहुत ज़्यादा समझ में आएगा अच्छे से। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.